नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों सब्ता का हर एक दिन किसी देवी देवता को समर्पित होता है हर दिन किसी खास देवी देवता के लिए अर्पित होता है उसी प्रकार से सब्ता के सौंबार को शिवजी के लिए दुबार को गनेज जी के लिए वीरवार को ब्रस्पति देव और विश्नु भगवान के लिए और शुकरवार को माता लक्षमी और सनीवार को शनीदेव के लिए समर्पित करते हैं और वहें रभीवार को सूर्देव के लिए समर्पित माना जाता है दोस्तों हनवान जी के बारे में तो यह ऐसा भी कहा जाता है कि जब आपका कोई भी ऐसा कारे हो जो लाख यतन करने के बाद भी ना हो रहा हो तो आपको केवल एक चौपाई बोलनी है कवन सोकाज जगमाही जो नहीं होई तात तुम पाही अर्थात जगमें ऐसा कौन सा वह कठिनकार है जो आप से होता है हनुमान चालिसा की एक चौपाई में तो यहां तक बरणन है संकट कटे मेटे सब पीरा कहा जाता है कि हनुमान जी महाराज की किर्पा से आप अपने जीवन में कैसी भी संकट में हो कैसी भी विपदा में हो उस परिशिती से उस विपदा से तुरंत आपको निकाल सकते हैं दोसтоो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हनुमान जी महारात को चड़ा दें ये एक चीज, आपके जीवन की हर एक समस्या का समाधान करेंगे बजरंग बली हनुमान। दोस्तों आपने अगर अपने जीवन की समस्षाएं एक बार बजरंग बली को सौप दी और बजरंग बली ने प्रसंद होकर आपके इस समस्षाओं को सुईकार कर लिया तो वे समस्षा आपके जीवन में अब आपको ज्यादा दिन तक सता नहीं सकती है तो आज की वीडियो म हम आपके ऐसी चीज के बारे में बताएंगे जैसे अगर आप बजरंग बली हनुमान को चड़ा देते हैं तो आपके जीवन के सभी दुखों का वे संकटों का नास स्वेम बजरंग बली हनुमान करते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंतर तक अवश्य देखें व जी शक्ते हैं एक सुकुम यजीवन तो अब हम बात करेंगे तो कूंसी चीज है जिसे आप बजरंग बली हनुमान को चड़ा देते हैं या कौंसी कौंसी चीज हो सकती हैं हम आपको और और भी बताएंगे जिसे कि आप पता चलेगा कि कौन सी चीज चड़ाने से आपको कैसा फल पराप्त होगा, किस बरकार की मुसीबतों को आप टाल सकते हैं। जैसे कि आपको नौकरी चाहिए तो नौकरी के लिए आपको क्या चड़ाना चाहिए। कारो बार में उनती चाहिए तो आपको क्या चढ़ाना चाहिए बहुत से लोगों को केबल धन लाब चाहिए होता है तो ऐसे ब्यक्तियों को बजरंग मली हन्मान को क्यारपित करना चाहिए बहुत से लोग बिचारे कोट का चैरी आदी के मामलों से गिरे रहते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को अपने संक्टों से मुक्ति के लिए कौन सा उपाय करना चाहिए या फिर क्या चड़ाना चाहिए अगर आपका धंदा पानी ठीक से नहीं चल रहा है आपकी बिक्री सईसे नहीं हो रही है तो ऐसे व्यक्तियों को क्या चड़ाना चाहिए मैं स्वयम बजरंग बली से उनके लिए प्रार्थना करूँगा कि उनके जीवन में सदेव सुक समर्दीवे शान्ती बनी रहे सदेव संकटों का निदान होता रहे दोस्तो पहली चीज जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं वह है बीडा पांग दोस्तो आपने प्राचीन समय में बड़े बुजर्गों के कहते सुना होगा कि उसने उसका बीडा उठा लिया अर्थात जब कोई किसी व्यक्ति के संकतों का या पिर किसी भी जिम्मेदारी का जब भार बोज उठा लेता है तो उसे कहते हैं बीडा उठाना वैसे ही अगर आप अपने जीवन में किसी समस्या से घृद चुके हैं तो ऐसे में आप बजरंगवली हनमान को बीडा उठ दे दीजिए यानि कि दोस्तों आपको पान का एक बीड़ा बनवा करके लेके आना है और आपको इसे किसी भी बजरंग बली हनुमान मंदिर में जाना है इसके लिए कोई दिन निश्चित नहीं है दोस्तों आज कि इस वीडियो में बताए जाने वाले उपाय के लिए आपको किसी भी दिन का चुनाव नहीं करना है ऐसा नहीं है कि आप मंगल बार के दिन ही जाएं या सोंबार के दिन ही जाएं आप किसी भी दिन जाएं बजरंग बली हनुमान के पास और सच्चे दिल से एक बार वहाँ पर हनुमान चालिसा का पाठ करके हनुमान जी को बीडा दे दीजे और मनी मन हाथ जोड़ करके आप अपनी समस्या को बजरंग बली हनुमान जी से कह दीजे आप बजरंग बली हनुमान को बीडा चड़ाने के बाद अपनी समस्या कह देने के बाद हाथ जोड़ कर प्रासना करें हे बजरंग वली हनुमान मैंने अपनी समश्या का बीड़ा अब आपको दे दिया है जिस प्रकार आपने प्रभुष श्री राम जी को अपने कंदों पर उठाकर उनके सभी संकटों का नास कर दिया था उसी प्रकार से अब मेरी बीड़ा मेरी परेशानियों को अपने कंदे पर ले लिजिए मेरे वीड़ा को अपने कंदे पर ले लिजिए और मेरी सभी समस्याओं का सर्वनास कर दीजिए अब देखिएगा कि आपकी समस्याएं बहुती शिग्र खतम होने लगेंगी दोस्तों अगर कोई ऐसी समस्या है जो लाग यतन करने के बाद भी दूर नहीं हो आप नोकरी भी नहीं मिल रही है नोकरी करते हैं तो प्रमोशन नहीं मिल रहा है यानि कि धन आने के जितने भी मार्ग होते हैं उनमें अगर रुकावाट आ गई है तो आप एक उपाय बश्य करिए आप लोंग सुपारी और जाइफल इन तीनों चीजों को उठा करके अप क्यां आप स्वच्च होने चाहिए यानि की साफ सुथरे होने चाहिए बस आपके सी बात का ध्यान लगना है का शौर्प प्रम्ने पेरों पर एक मगहापाणी आपको अपशे डाले ना ना भो ले पौछ लेने हैं साफ सुत्री पेरों के साथ आपको जाना है और हातों को आप उसमें ये लॉंग सुपारी जाइफल डालीजे दोस्तों बजरंग बली हनुमान को लॉंग सुपारी जाइफल पसंद ही नहीं बेहत पसंद है इसलिए आप इन चीजों को लेकर जाएं अगर आपको लगता है कि आप सनी की दोस्ते परिशान है तो अब उनी लॉंग में से एक लॉंग उठाकर चमेली के तेल का एक दीपक जलाएं और उसमें डाल दीजिए और हनुमान जी की आरती करें और बाकी के लॉंग सुपारी जाइफल को अपने हाथ में ही रखें इससे आपके सनी दोस्त भी दूर हो जाएंगे साथी अगर आपको पता नहीं कि आपकी समस्या क्या है बस आप अपनी समस्याओं से मुक्ती प्राप्त करना चाहते हैं धन संबंदी जितनी भी समस्या हैं धन की आवक को बढ़ाने के लिए अगर रुके हुए सभी मार्ग बंद हो चुके हैं, उनको बढ़ाना चाहते हैं, तो आप एक समेली के तेल का दीपक प्रजुलित करें बजरंग वली हनुमान के सामने, और उससे बजरंग वली हनुमान की आरती करें, उसके बाद वहीं बैठ करके, एक बार हनुमान साली सका पाठ भी अवश्य करें, और वहीं बैठ कर, आपको, खड़े नहीं होना है, बैठे बैठे ही, आपको ये तीनों चीजे, लोंग, सुपारी, विजाइपल, इनकी कोई गिंती नहीं दोस्तों, जितने आपके मन में आए उस समें, कि मुझे दो चड़ानी हैं, तो दो आपको जितने भी मनमाए, आपको एक मुटी भरकर, ये सबी बजरंग बली हनुमान के सामने आपको अर्पित कर देनी है, उसके बाद एक माला उठाकर, आपको बजरंग बली हनुमान के सामने, प्रभू श्री राम की माला का जाब करना है, जिया दोस्तों, जै श्री राम जैए श्री राम जैश्री राम इस परेक नहीं है तो आप उंगलियों पर गिनकर एकसोगिंगराने परभूंड ऑस परेकोफारं जाए कि Two लॉब्रामDavilj को बहुर्श थानवान को बतीफिन अव्य। प्रबुश्री राम का नाम, जिस जगह पर प्रबुश्री राम के द्वारा कोई उपाई किया जाता है, वे बजरंग बली हनुमान के लिए साखशत प्रबुश्री राम की आग्या होती है, और इतिहास कवा है दोस्तों, कि बजरंग बली हनुमान कोई भी बात चाल सकते हैं लेकिन अपने आराध्य प्रभु श्री राम की अवेलना तो आपके जीवन वे समस्याओं को दूर करने की जिम्मदारी सुयम बजरंग बली हनुमान अपने कंदों पर ले लेते हैं इसे दोस्तों कमेंट बॉक्स में एक बार जैज ली राम कमेंट में अवश्य लिख दें ऐसे व्यक्तियों के उपर बजरंग बली किरपा करेंगे हम खुद भी उनके लिए प्रार्थना करेंगे दोस्तों अकर गरीबी नारेल लेकर आना है और बिना छिला लेकर आना है आप इस नारेल को लाने के बाद हनुमान जी को चड़ाए जाने वाले सिंदूर को भी लेकर आए आप इसे गंगाजल आदी डाल करके इसे घोल ले और उससे उस नारेल पर श्री राम लिख दे और बजरंग बली हनुमान को चड़ाकर अपनी गरीबी का नास करने के लिए प्राइथना करें दोस्तों ये उपाय कभी भी खाली नहीं जाता जिस परकार सभी अमना को बताया कि बजरंग बली हनुमान कुछ भी छह सकते हैं लेकि अपने प्रभू स्री राम की अवेलना बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं इसलिए इस उपाय को करते ही आपके जीवन के साली समस्याओं को समाधान स्वहम बजरंग बली हनुमान करते हैं इसके अलावा दोस्तों आप दो पीपल के पत्ते ले ले और एक पीपल के पत्ते पर अपना नाम और दूसरे पीपल के पत्ते पर श्री राम का नाम आप चम आपका नाम एक पते पर राम जी का नाम और एक पते पर फिर से आपका नाम एक पते पर फिर से राम जी का नाम एक पते पर आपका नाम और एक पते पर श्री राम जी का नाम इस प्रकार से आपको टोटल छे पते लेने हैं और तीन जोड़े बना लेने हैं अब आपको क्या क साय दूसरे मंदिर में जाकर हनुमां जी के सामने रखकर एक बार बैठकर हनुमां चालीसा का पाट करना है पाट करने के बाद हनुमान जी से चाझ दोस्तों यह उपाए शर्व श्रेनी उपाए है, यारे कि इस एक उपाए से आपके जितनी भी समस्या है, उनका अंत हो सकता है। आपको अगर कोई समस्या है तो उसके बारे में कहें दन संबंदी है, कोट का चैरी की है, भूत बादा, प्रेत बादा या पर कोई भी प्रकार की बादा है, परेशानी है, आपके जीवन में भागे साथ नहीं देता है, या कुछ भी समस्या है, आप बजरंग वली हनमान जी स हाथ मुअधि धोने के बाद आपको बजरंग वली हनवान के सामने, य 행ि अपने घरकें 만दिर में बैटकर आपको खनवान के सामने नकारतमक्षक्ति टिक नहीं पाती है और सभी प्रकार के समझ्चाओं का अंत होकर आपके जीवन में सदेव आपको तरक्की ही मिलती है तो दोस्तों आज की वीडियो में के विले इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जादे धन्यबाद कमेंट बॉक्स में लिकना ना बूले जै मातादी जै शीव शंकर हरर महादेव जै बजरंग बली